एक कांस्टेंट बैटल है कि किसकी बिरयानी सबसे ज़्यादा बेटर है। और यही नहीं, बिरयानी कैसे बनती है। इनफैक्ट हर स्टेट की, हर कम्युनिटी की अपनी एक अलग बिरयानी है। तो जो आपके घर पे बनती है वो शायद मेरे घर पे नहीं बनती, जो मेरे घर पे बनती है शायद वो किसी और के लिए ऑथेंटिक नहीं है या रियल नहीं है। लेकिन बिरयानी एक ऐसी डिश है जो जब भी बनती है पूरे घर के अंदर खुशबू फैल जाती है और अगर आप थोड़ी सी ज़्यादा बनाएंगे तो मोहल्ले तक भी खुशबू पहुंच जाएगी। आज हम बनाएंगे हैदराबादी पके गोश्त की बिरयानी। हम लेंगे गोश्त। जब आप गोश्त लें, हड्डी वाला गोश्त लेंगे तो बेस्ट है because उसके अंदर काफ़ी फ्लेवर होता है। या this looks good. इसमें हम डालेंगे नमक, गुड अमाउंट, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर। खड़े मसाले में इसमें जाएगा शाही जीरा, इलायची और दालचीनी। एक generous amount of garlic paste और जिंजर पेस्ट। इसमें हम डालेंगे ये दही, खूब सारे पुदीने के पत्ते। ये है हमारा फ्राइड अनियन जिसे हमने तेल में फ्राई कर कर निकाल लिया है। इसे बरिस्ता भी बोलते हैं। ये है हरी मिर्च। ना green chilli is up to you, दो से तीन जितनी आपको स्पाइसी बनानी है। मेरे पास है ये ऑयल। इस ऑयल में मैंने इन प्याज को भूना था, फ्राई किया था। ये ऑयल इसमें जाएगा और अब इसे हम अच्छे से मिला लेंगे। एक ख़ास बात यह है कि जब भी हैदराबादी बिरयानी हम बनाते हैं तो उसके अंदर कभी भी केवड़ा या फिर गुलाब नहीं जाता। That's more towards the Lucknowi side. Also टमाटर का इस्तेमाल नहीं होता। हालांकि केरला स्टाइल बिरयानी में आ, टमाटर इस्तेमाल होता है, not all, but जो आ, मोपिला या मापिला बिरयानी है उसके अंदर टमाटर जाता है। There you go. इसे हम डालेंगे इस देग में। अब इसे हमें पकाना है। जब तक ये पक रहा है हम लोग पानी को यहाँ पर चावलों के लिए उबाल लेंगे। साथ ही साथ ये है बासमती राइस और इस राइस को करीबन आधे घंटे से लेकर पौने घंटे तक आपको पानी में सोक करके रखना है। इसे अच्छे से भूनना है। अब आंच को हल्का करके इसे कवर करके पकाना है जितनी देर में गोश्त ऑलमोस्ट 80 टू 90 परसेंट पक जाए।
Look at that. Mutton बहुत बढ़िया तरीके से पक गया है। हल्का सा झोल है इसके अंदर, which is just perfect. इसे करेंगे हम बंद। अब हम राइस की तरफ जाएंगे। ये सोक्ड राइस है और उसे हम अब ब्लांच करेंगे, लेकिन उससे पहले हम डालेंगे खूब सारा नमक, थोड़ी सी इलायची, एक ग्रीन चिली। मेरे पास है ये थोड़ा सा oil. Let this come on to a boil. उसके बाद इसमें हम चावल डालेंगे। एक अच्छे बॉयल के बाद इस मसाले को हम हटा देंगे। We don't want excess masala. और इसमें अब जाएगा चावल। I think, uh, एक अच्छी मेजरमेंट है कि जितना आपका गोश्त है इन वेट, उतना ही चावल इन वेट आप ले सकते हैं। जब तक चावल ब्लांच हो रहा है, ये आटे को हम यूं लंबा कर देते हैं। ये इस्तेमाल होगा दम लगाने में। जो चावल है उसको करीबन 80% पकाना है हमने, बाकी का वो दम पर पकेगा गोश्त के साथ। ढक्कन पर हम लगा देंगे इसे। परफेक्ट। इसका ढकना भी तैयार है। चावल तैयार। गैस को करेंगे बंद और इसे अब हम छान लेंगे। चावल डालने से पहले हम डालेंगे थोड़े पुदीने के पत्ते, थोड़ा सा फ्राइड अनियन, और अब इसमें हम डालेंगे चावल, ऑल ऑफ it. ये जो चावल का पानी है करीबन एक लैडल, ये हम इस पर डालेंगे। That's it. इसके ऊपर जाएगा ये केसर जिसे हमने दूध में घोला हुआ था, ऑल ऑफ it. और इसमें हम डालेंगे ये फ्राइड अनियन का बचा हुआ ऑयल। ये एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देगा। At this stage if you want, आप चाहें तो इसमें घी भी डाल सकते हैं। Now क्विकली इसे करेंगे हम seal. Once again on a high flame, करीबन एक से डेढ़ मिनट तक, ताकि ये दोबारा से पकना शुरू हो जाए। उसके बाद इसे धीरे करेंगे। बिरयानी तैयार है, इसे करेंगे बंद। हम्म, बेस्ट is कि इसको आप 10 मिनट तक रेस्ट करने दें, यूं ही बंद रहने दें इसे। उसके बाद हम बिरयानी खोलेंगे। Alright guys, time to open this biryani. Now biryani खोलना भी एक कला है। एक पतले सिरे वाला या तो इस तरीके का स्पून या फिर कोई प्लेट, एक किनारे से ऐसे रोटेट करके उसको फ्लफ अप करेंगे, उसको खोलेंगे, फिर स्कूप आउट करके सर्व करेंगे। अगर ऐसे आपने चम्मच डाल दिया तो सारी बिरयानी मैश हो जाएगी। और अब यूं आराम से जस्ट ओपन it, एक साइड से, एक सिरे से।
देख रहे हैं, एक एक कण बिल्कुल अलग, ब्यूटीफुल। ये नीचे मसाले वाला चावल जो गोश्त के साथ है उसे डालेंगे पहले, और उसके ऊपर ये ऊपर का केसर वाला चावल। और अच्छी बिरयानी की निशानी है ऑब्वियसली कि चावल ना लंपी हो, ना ही आ, कच्चा हो, कण कण अलग हो। And the best test is जब आप हांडी का तला देखते हैं। Have a look, look at that, absolutely clean bottom, which means biryani बिल्कुल नहीं लगी। हाँ, इसे गार्निश करेंगे थोड़े फ्राइड अनियंस के साथ और थोड़े मिंट लीव्स के साथ, और हमारी हैदराबादी गोश्त बिरयानी।